संसद में लंबे वक्त से महिला आरक्षण विधेयक को लाने की मांग की जा रही है। विपक्षी पार्टियाँ मोदी सरकार से लगातार अपील कर रही हैं, लेकिन सरकार है कि महिलाओं को अधिकार मिलने ही नहीं देती। केंद्र के इस रवैये के बीच तृणमूल कांग्रेस लामबंद होने को तैयार है। वो सड़क से लेकर संसद तक मोदी सरकार को घेरने की रणनीति तैयार कर रही है। तो क्या है TMC का महाप्लान, देखिए इस रिपोर्ट में।
सदन में नारे लगे, सड़कों पर शोर मचा, महिलाओं के अधिकार के लिए आरक्षण पर पूरा जोर लगा, लेकिन बरसों से वो कानून नहीं बन पाया जिससे महिलाओं को आगे बढ़ाया जा सके। हर किसी ने बिल के बहाने महिलाओं पर राजनीति की, खासकर बीजेपी महिलाओं की तरक्की की बात कहती रही, लेकिन सात सालों में बिल पास नहीं कर पाई। लेकिन अब एक बार फिर सदन में स्त्री के हक को लेकर शोर गूंजने लगा है, क्योंकि महिला आरक्षण विधेयक को तृणमूल कांग्रेस बजट सत्र के आखिरी हफ्ते में राज्यसभा में उठा सकती है ताकि उसे विधेयक से लेकर कानून की शक्ल दी जा सके। TMC के राज्यसभा के फ्लोर लीडर Derek O'Brien उच्च सदन के नियम एक सौ अड़सठ के तहत सोमवार को जल्द से जल्द प्रस्ताव पेश करना चाहते हैं। प्रस्ताव के जरिए चौंकाने वाले आंकड़े भी पेश किए जाएंगे, जिसके तहत Global Gender गैप रिपोर्ट में भारत की रैंकिंग में बेहद गिरावट देखी गई है। यही नहीं बल्कि राष्ट्रीय संसदों में महिलाओं की हिस्सेदारी में भी भारत का प्रदर्शन निराशाजनक है। TMC की ओर से राज्यसभा में उठाए जा रहे प्रस्ताव में कहा गया है कि भारत विश्व आर्थिक मंच की Global Gender गैप रिपोर्ट 2021 में एक सौ छप्पन देशों में 28 स्थान नीचे 140वें स्थान पर आ गया है। मुख्य रूप से मंत्रियों के बीच महिलाओं की हिस्सेदारी में काफी गिरावट देखने को मिली है, जो 2019 में 23 प्रतिशत से घटकर 2021 में 9.1 प्रतिशत हो गई है। प्रस्ताव में कहा गया है कि दुनिया भर की राष्ट्रीय संसदों में महिलाओं की हिस्सेदारी में भारत की रैंकिंग पिछले कुछ सालों में लगातार गिरी है। उन्नीस सौ छियानवे में भारत पंचानवेवें स्थान पर था। मार्च 2022 तक भारत एक सौ चौरासी देशों में एक सौ चौवालीसवें स्थान पर पहुंच गया है। तो ये आंकड़े साफ बयां करते हैं कि महिलाओं को समान अधिकार देने का दावा करने वाले देश भारत में अब भी हालात क्या हैं। db live ki report.